इस सेशन के अंदर हम लोग Windows XP की इंस्कॉलेशन को डिस्कस करने की फोशिश करेंगे Windows XP की इंस्कॉलेशन करने के लिए हमें Windows की बुटेबल डिस्क की जरुवत होती है और उस बुटेबल डिस्क को हम लोग CD-TWIKE पे लोड करते हैं और सिस्टम के BIOS में जाते हैं BIOS का मतलब है Basic Input Output System और मुक्तलिफ computer की BIOS में जाने के मुक्तलिफ तरीके होती है मिसाल के तौर पर जैसी computer start हो तो हम लोग DAL का बटन प्रेस करते हैं या फिर F2 का बटन प्रेस करते हैं और इस तरह से different computer की BIOS में जाने के लिए different method यूज़ किया जाता है आम तोर पे हर BIOS के अंदर booting device का एक option या menu available होता है उस boot के option में जाने के बाद हम first boot device में CD-ROM define करते हैं और CD-ROM define करने के बाद BIOS को save करते हैं और exit करके बाहर आजाए और अब जब हम system को restart करते हैं तो installation की जो screen हमारे सामने आती है वहाँ से मैं आपको demo देना शुरू करते हैं तो सबसे पहले जब हम system को restart करते हैं तो restart करने के बाद first device के अंदर press any key to boot CD-ROM की screen हमारे पास आती है और यहाँ पर हम कोई भी key प्रेस करते हैं किसी भी key को प्रेस करने के बाद हमारे पास windows की जो bootable file से वो cd से read करना शुरू कर देता है और हमारा system cd से कुछ files को read करता हुआ आगे की तरह बढ़ता है installation के इस complete phase के अंदर जो भी important key points हमारे सामने आएंगे उसको मैं आपके साथ discuss करता चलूँगा ताके आपको अंदाजा हो सके के एक आम तोर पर windows की installation यानी experience for a person करने के लिए हमें किन बातों का ख्याल रखना को था है टा-एंदा, इस प्याओा कर लिएजर थे एपके लिए ้ंगर फ्वास, वाबगे explaining हम दब एक ऐसी hard drive पर installation करने जा रहा है है जो के hard drive बिलकुली blank है यानि जब आप market से blank hard drive बाय करते हैं तो वो बिलकुली zero होती है उसमें किसी किसम के partitions नहीं बने वे होते नहीं उसके कोई space occupied होता है तो हम अपनी मरजी के partitions की get करेंगे और installation उसमें इंस्टाउल जाएंगे जब हमारे सामने windows की bootable files read हो जाएंगी then उसके बाद हमारे पास एक intro screen आएगी इस screen को अगर हम गौर से देखें तो इसके जो option से उसको part का हम जवाब दे सकते हैं कि हमने actual में करना क्या है मिसाल के दौर पर सबसे पहले हमें यह कहता है welcome to setup और इसमें तीन different options हमें कहता है पहला option हमें कहता है to setup of windows xp now press enter अगर आप windows xp की installation करना चाहते हैं तो enter press करें to repair a windows xp installation using recovery console press r अगर आप recover repair करना चाहते हैं windows xp को तो आप r press कर सकते हैं repair का option आप कर पर वहां पर use होता है जहां पर हमारी windows xp किसी भी बज़ा से corrupt हो जाती है अकसर होता ही है कि जब light के effectuations होते हैं या system किसी बज़ा से बार बार on off होता है या किसी main file की delete हो जाने की बज़ा से हमारा system जब जो corrupt हो जाता है और जब हम system on करते हैं तो हमें वो error देता है कि system file आप सुप्र, please repair और वहां पर हम repair के option पर use हो जबकि तीसर option हमें कहता है to quit setup without installation xp press f3 अगर हमें windows xp के installation नहीं करनी है तो हम f3 करके पाहर जासे हो इस position पर हमें simple windows xp के installation करनी है तो हम इंटर करेंगे और अगर हम नीचे option को गौर से देखें तो हमें इसकी shortcuts बताता है क्याता है कि आप enter press करें पहुंचीन के लिए repair करें और अगर आप click करना चाहते हैं तो f3 button press करें हम यहां पर enter button press करते हैं और आगे बज़ें second screen पर हमें Microsoft का license agreement बता रहा है जिसको हमें accept करना होगा अगर हम इसको accept ने करेंगे तो वो experience policy को stop कर देगा और हम आगे यहीं बापाएंगे तो यह must है कि हम इस screen को f8 करको accept करें अगर हम इस पूरे agreement को पढ़ना चाहते हैं तो page down के button को press करके हम इस पूरे agreement को read कर सकते हैं finally फिल वक्त मैं इसको f8 कर रहा हूँ और आगे की तरफ बजाता है इस वक्त मेरी hard drive में total जो space available है 65,531 MB तो मैं उस space को use करते हुए इसमें partitions period करना चाहते हैं partitions basically आम तोर पर कमसकम दो period किया जाते हैं पहला partition c partition होता है जो कि primary partition के लाता है और इस primary partition के अंदर recommend के यह किया जाता है कि उसमें आप कोई भी एक operating software install करें जैसे कि हम इसको Windows X की install करने जाएंगे जबकि दूसरा जो partition बनेगा या उसका नाम जो है would be होगा और अगर एक से ज्यादा partition बनेंगे तो उनके letters जो है would be, e, apps इस तरह से चलके चब जाएंगे इन तमाम partitions को यानि primary partition के लावा c partition के लावा जितने दूसरे partitions के लिए होगे इन तमाम partitions को हम extended partitions करें और extended partitions के अंदर आम तौर पर हम लोग अपनी files का backup अपने data का backup अपने जाते हैं primary partition जो हमारा c partition है उसमें आम तौर पर इसको फालो करना है और अगर हम इन steps वह बहुत से रीट करें तो हमें कहता है to set up of windows xp on the selected item press enter, अगर आप इस जगह पर windows xp की install करना चाहते हैं तो आप इस प्रेस करें फिर कहता है to create a partition in the unpartitioned space press c, अगर यहाँ partition आप create करना चाहते है जो कि space available है तो आप c button press करें और अगर आप partition को delete करना चाहते है to delete the selected partition और अगर आप partition को delete करना चाहते हैं तो b button press करना है और अगर हम नीचे इसकी shortcuts को पढ़ें तो हमें पताता है कि enter button press परने से uninstallation कर सकते है c button press करने से create कर सकते है partitions जबके f3 से quit कर सकते है इस वक्योंकि मेरी hard drive में partitions create नहीं है तो हम partitions create करेंगे और इसके लिए हम लो c button to use करेंगे कहता है कि मेरी hard drive में 65, 523 mb available है और मैं इसमें से पहला जो partition बनाना चाहता हूँ वो 10,000 mb का बनाना चाहता हूँ जो almost हैं करेंगे then उसके बाद मैंने enter press किया और ये मेरा पहला partition करेंगे उसके बाद मेरे पास अभी भी partitions में space available है तो मैं एक और partition create करना चाहता हूँ तो unpartition space पर खड़े लेकर मैं c button press करता हूँ और यहां पर rest of the area में से मैं 10,000 mb का एक और partition create करना चाहता हूँ अगर आप complete partition एक और create करना चाहते हैं तो आप c button press करके enter करेंगे तो एक और partition आपका create हो जाएगा लेकिन मुझे इस वक अपनी इसमें कुछ space की जरुवत है इसलिए मैं इन तमाम space को use नगी जाता है तो मैंने दो simple partitions की react कर लिये 1010gb के और partitions की react करने के बाद अब मुझे किस partition के installation करनी है तो उस partition को select करके मैं enter button press करूँगा तो installation का next space start partition के installation करने से पहले system कहता है कि उस partition को हम format करने और हमारे सामने कुछ screens आ रही है पहला option हमें कहता है the format the partition using the ntfs file system ntfs stands for new technology file system और यह quickly partition को format करने जबके दूसरा तरीके कार है format the partition using the fat file system file allocation table fat stands for फिर तीसरे option के अंदर ntfs से format करेगा बट quick नहीं होगा और जोगे option के अंदर यह fat में file को format करेगा system को format करेगा बट यह quick नहीं हो आम तर पर मैं recommend करता हूँ कि जब आप Windows XP की installation करते हैं तो partition को format करे fat के उपर और quick चेंपर लेकिन अगर आप laptop पे installation कर रहे हैं तो उस सूरत के अंदर आप अपने partition को ntfs के अंदर format करें और quickly आप format करें ntfs file system basically एक ऐसा partition system होता है कि जिसमें आम तर पर data की security के options रहे हो बहुत जब बढ़ जब जब बढ़ जाए जबके fat की अंदर file की security system से है वो low level रहते हैं जिससे पार ही होता है कि हम कुसी और data को जो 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 file delete होगई तो उसको recovery आससान से कर सके हैं तो हम fillbug partition को format कर रहे using the fat file allocation table और twitter तो format करने के लिए हमें option देता है enter और skip करने के लिए हमें option देता है cancel तो मैं इस बड़ enter button press के file के format हो जाए format करने से पहले again मुझे 3 options करता है to continue the format का partition अगर आप format करना चाहते हैं to go back the previous screen without having set up format this partition escape press करने और अगर आप exit करना चाहते हैं अपनी installation को तो actually press करने फिर वग मैं enter press करना हूँ कि मुझे partition को format करना है और installation को आगे continue करना है so मैं आप enter button press किया सबसे पहले मेरी c drive format हो रही है format से फादा ही होता है कि उस drive में un-label spaces थे un-order जो data या raw में जो module की उन तमाम को वो order करता है और फिर उसके बाद वो install से लगा है format करने से हमें इस बात दाज़ा भी हो जाता है कि हमारी hard drive की drive जो है जो किती solid है आम तो होता है अगर hard drive के अंदर bad sectors होंगे या इसका media जो भीक होगा तो वो format करने में time लगाएगा और हमारी hard drive जो भी बहुत जो format होगी जिससे हमें अंदाज़ा हो सकेगा कि हमारी hard drive की जो ecology है वो बहुत ही जाब अल्यो है या वो किसी भी level पर जानता है या किसी भी जानता है जो तो ऐसी सूरत लिए पर हम लोग पर ये files को सबसे पहले अपने system के में copy करता है अपने hard drive में copy करता है और फिर उसके बाद release start होगा आम तबे windows xp की installation Microsoft की किसी भी installation जैसे हम windows xp की installation करते हैं इससे पहले हम 98 की installation कर रहे हैं अगर आप windows की 1000 server तो उन तमान की installation में Microsoft की आम तो प्रैक्टिस यह रही है कि वो तीन phases कर रहे इंस्क्राशन करता है याली पर फेस कर रहे हमारे पास इससारा से boss-based mode screen रहे होती है इसस्स्टम रहे होती है और जब तीसी दफा system new start होता है तो वो और बो machine ready होती है और उस machine को use कर सट हो ही याली वो और यह system हमारा install को चिपा होता है तो installation के first phase पर उसक्राशन हम लोग मौजूद है और हमारा system को है वो basis installation पाई पॉपिक हमा यह सब को depend करता है system की speed के उपर अगर हमारे system की speed अच्छी होगी तो यह तमान process बहुत जड़ी हो जाएगा अगर हमारे system की performance लोगी यान इसमे कम राम लगी होगी तो इसको time लगीगा तो इसको time लगीगा तो इसको time लगीगा तो it depends everything on system speed अभी थोड़ा से बीट करते है system कौपी हो जाए और इसके बाद जब रेस्टार्ट होगा तो रेस्टार्ट होने के बाद जो screen हमारे साथ ले आएटी तेंप लेखना इसको डिस्कूस करें करिस्टा झाल क्या झाल भी दो झाल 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 तो बाहर होगी झाल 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 इंस्टालिशन के फर्स फेस पे हमें सबसे पहले रीजनल एंड लाइंग्विज साइटिंग पूछता है इस रीजनल एंड लाइंग्विज साइटिंग के अंदर हम लोग आम तोर पर इस परे मतलई के की क्ट आइएंग्वी कि हमारे अपशिंच पाता है इसे प्रम आपी जिर्णीन हमें सिस्टम में विंडु ऐकसी दया की टीम आनीटा है तो cd की आम तर पे हिंडु एकसी की cd के कवर पेज भी होती है रहं से इसको देखना सफे किया पॉइक मैं इसको वहह से कौपी कर लाता हूँ सीडी की कॉपी करने के बाद हम इंटर करें और पासवर्ड ये है सिस्टम अडमिस्टर पासवर्ड जो के फिल वक्त मैं डिफाइड नहीं करना चाहता तो मैं सिंपल कंप्यूटर नेम देकर विदाउट पासवर्ड इंटर करता हूं ताकर मैं इसके बाद करन्ट डेट और रिजन सेटिंग से इंटर हम दोदाम तौर पर पाजिस्तान पर जो हमें तौर इसमें हमारे पास आम तौर पर इसलाबाद का उप्शन जो मुझूद होता है जिसको हम लोग इसकी जोप्डाउन लिस्ट में जाता हूं जाता हूं तौर इसके बाद हम नेक्स के टेंग और इंस्टालिशन का जो नेक्स के इससे हूं वह हमारा स्टार जाता है बहुँ है लड़ मेख़ लाटों। प्सकाइब जाता है अजय को अजय को करने की बात करता है तो हम इसको next कर देते हैं इससे फादर ही होगा कि वो हमारे land card की configuration वगरा खुछ से select करके कर लेगा कर देम कुछ आरू झाल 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 यह झाल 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 झाल